कुल चार बेद हैं साम और सांगर वेद इन चार वेदों का वाचन करने वाले जो रिशी होते थे उन्हें किन नामों से पुकारा जाता था बहुत ही इंपार्टेट फोश्टन है तो रिगुवेद का जो वाचन करने वाले रिशी होते थे उन्हें होत्री कहा जाता था इसके बाद यजुर्वेध का वाचन करने करने वाले जो रिशी होते थे गाता जाता एट आछ इंधाह एक्जाम में मैच करने में पूछता है और सिंगल कोस्टन के रूप में भी पूछता है और सबसे पूछा गया है सामवेद का वाचन करने वाले शिको किस नाम से जाना जाता है तो उसे पुदध गाता करते हैं ओके बहुत इंपार्टन एक अशन का